अस्सी और नब्बे के दशक में बॉलीवुड में कई एक्ट्रेसेस ने अपनी गजब की खूबसूरती से फैंस का दिल जीता। एक्टिंग के साथ ही कई हसीनाएँ अपनी खूबसूरती से भी लोगों को अपना मुरीद बना चुकी थीं। ऐसी ही एक एक्ट्रेस थी मंदाकिनी। मंदाकिनी की खूबसूरती और नीली आँखों की खूब चर्चा हुई। फैंस उन्हें देखते तो एक टक देखते ही रह जाते थे। आम लोग तो छोड़िए, नीली आँखों वाली मंदाकिनी पर तो अंडरवर्ल्ड का डॉन दाऊद इब्राहिम भी दिलहार बैठा। कथित तौर पर दोनों का अफेयर था। दोनों की एक तस्वीर सामने आने के बाद दोनों के रिश्ते को और हवा मिली, लेकिन इस तस्वीर ने देश भर में बवाल मचा दिया था। अस्सी और नब्बे के दशक में बॉलीवुड में चर्चा का विषय रही मंदाकिनी इकसठ साल की होने जा रही हैं। उनका जन्म 30 जुलाई उन्नीस को उत्तर प्रदेश में मेरठ में हुआ था। गौरतलब है कि 80 और 90 के दशक में बॉलीवुड में अंडरवर्ल्ड का काफी इंटरफेयर था। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद तो मंदाकिनी के प्यार में डूब चुका था। मंदाकिनी ने कभी डॉन के साथ अपने रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन दोनों की साल उन्नीस सौ चौरानवे में सामने आई एक तस्वीर ने दोनों के रिश्ते पर मुहर लगा दी थी। साल उन्नीस सौ चौरानवे में दुबई के शारजाह के क्रिकेट स्टेडियम में भारत और पाकिस्तान की क्रिकेट टीमों के बीच मैच चल रहा था। मैच देखने दाऊद और मंदाकिनी साथ में पहुँचे थे। मंदाकिनी और दाऊद एक दूसरे के बिल्कुल पास बैठे हुए थे। दोनों की तस्वीर सामने आई तो बवाल मच गया। ये तस्वीर काफी चर्चा में रही, लेकिन इसका मंदाकिनी के बॉलीवुड करियर पर गहरा असर पड़ा। अंडरवर्ल्ड डॉन के साथ नजदीकियाँ होने के चलते मंदाकिनी का बॉलीवुड करियर बर्बाद हो गया। कभी बॉलीवुड के लिए सनसनी रही मंदाकिनी बाद में अचानक से रुपहले पर्दे से दूर हो गई। मंदाकिनी ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ पचासी में आए राज कपूर साहब की फिल्म राम तेरी गंगा मैली से की थी। इस फिल्म ने उनके अपोजिट राज कपूर के बेटे राजीव कपूर ने काम किया था। फिल्म टिकट खिड़की पर हिट रही। पहली ही फिल्म से मंदाकिनी छा गई थी। डेब्यू फिल्म के समय मंदाकिनी की उम्र 22 साल थी। अपनी पहली ही फिल्म में मंदाकिनी ने बोल्ड सीन देकर खूब सुर्खियां बटोरी थी। राम तेरी गंगा मैली के हिट होने के बाद मंदाकिनी के पास फिल्मों की लाइन लग गई थी, लेकिन उन्होंने अपने अच्छे खासे करियर पर खुद पानी फेर लिया था।